नमस्कार, इंडिया डिबेट के इस विशेष एपिसोड में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज पूरे देश भर में पिछले सात वर्षों में सत्तर लीक की बात करूँगा और वो सत्तर लीक आपके जीवन से जुड़ा हुआ है, खास तौर से उन युवाओं के जीवन से जुड़ा हुआ है जो अपना भविष्य संवारना चाहते हैं, एक अदद नौकरी पाना चाहते हैं। मैं आज ये कार्यक्रम क्यों कर रहा हूं? इसलिए कर रहा हूं कि उत्तर प्रदेश में अब मुख्यमंत्री ने आदेश दे दिया है कि पुलिस भर्ती में जो paperleak हुए थे उस भर्ती की प्रक्रिया को कैंसिल कर दिया जाए और छह महीने के अंदर दोबारा उसकी परीक्षा ली जाए। अब ये जो पेपर लीक्स हो रहे हैं उसमें राजनीति देखिए किस प्रकार से चल रही है। कोई पार्टी देश में अछूती नहीं है जिनके सरकारों में रहते हुए पेपर लीक्स न हुए हों। लेकिन इनकी बेशर्मी देखिए कि जब जिनको जैसी सुविधा नजर आती है, अगर एक पार्टी अपोजिशन में खड़ी होती है तो जिनकी सरकार है, जिनके कार्यकाल में प्रश्न पत्र लीक हो रहे हैं, उनके खिलाफ मोर्चेबंदी होती है। और जब उसी पार्टी की सरकार दोबारा आ जाती है और तब यही होती है, तो फिर वो पार्टी जो सत्ता में होती है वो मोर्चाबंदी शुरू कर देती है। आज मैं आपको सत्तर के सत्तर लीक्स के बारे में बताने जा रहा हूं। भारतीय संसद एक कानून बनाता है जिसमें सख्त से सख्त सजा देने की बात की जाती है, प्रावधान किया जाता है कि लीक करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। और हो रहे हैं ढाक के तीन पात। तीन एग्जाम ऐसे हैं केंद्रीय स्तर के, उसमें स्टाफ सिलेक्शन कमीशन या स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड जिसको कहते हैं एसएसबी, और union public service commission UPSC, और railway recruitment board of India जो केंद्र का है।
उनके पिछले सात साल में अभी तक लीक की खबरें नहीं आई हैं। इन तीन कमीशन को अगर आप छोड़ दें तो देश में पंद्रह ऐसे बड़े राज्य हैं जहाँ स्टेट सर्विस कमीशन से लेकर के, चाहे वो पुलिस की सर्विस हो, चाहे वो क्लेरिकल सर्विस हो, सभी सेवाओं के प्रश्न पत्र लीक हुए हैं, उनकी परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक हुए हैं। राजस्थान, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, इन सभी हरियाणा, इन सभी प्रदेशों में प्रश्न पत्र लीक होते रहे हैं। डेढ़ करोड़ युवा ऐसे हैं जो इन सत्तर लीक्स की वजह से अपने जीवन को सड़कों पर रख दिया है। उन्हें कोई आस नहीं दिख रही है। बेशर्मी की इंतहा देखिए कि पॉलिटिशियन को लाज लग ही नहीं रही है। फ्रॉड कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। आपको याद होगा, राजस्थान विधानसभा में तत्कालीन शिक्षा मंत्री रहे, रो पड़े थे। उन्होंने कहा था कि कोटा में चलने वाले एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, उनको तत्काल प्रभाव से बंद कर देने चाहिए। बंद नहीं हुआ। आपको हैरानी होगी कि कुछ दिन पहले हमने कोटा के कोचिंग संस्थानों को लेकर के एक खबर दिखाई थी। ये कितना बड़ा कार्टेल है वो मैं आज आपको खुलासा करने जा रहा हूँ। उस खबर को यूट्यूब ने डिलीट कर दिया। खबर महत्वपूर्ण थी, एक विद्यार्थी की मौत से जुड़ी हुई खबर थी, लेकिन यूट्यूब ने उसे प्रचारित करने से रोक दिया। तथ्यात्मक जाँच भी नहीं किया। उनके रोबोट ने उनको देखा और उनको तहस नहस कर दिया। कोचिंग संस्थानों का एक पैरेलल बाजार इस देश में बन गया है और कोचिंग संस्थानों पर पैसे कहाँ से आ रहे हैं, किनके पैसे हैं, ये जानकर आप हैरान हो जाएँगे। बड़े-बड़े अखबार समूहों में फ्रंट पेज के विज्ञापन आ रहे हैं लाखों के और करोड़ों में। इंडियन एक्सप्रेस हो, टाइम्स ऑफ इंडिया हो, हिंदुस्तान टाइम्स हो और राज्य के पब्लिकेशंस हो, दैनिक जागरण हो, अमर उजाला हो, दैनिक भास्कर हो, दैनिक हिंदुस्तान हो, प्रभात खबर हो, और जो वर्नाकुलर लैंग्वेज में जो अखबारें हैं, महाराष्ट्र में दैनिक देशोन्नति हो, पुढारी हो, बंगाल की अखबारें हो, कर्नाटक की अखबारें हो, इन सारे अखबारों में फ्रंट पेज के जो विज्ञापन आते हैं वो सारे विज्ञापन इन कोचिंग संस्थानों के तरफ से आते हैं।
भोलानाथ का ब्रश कटर एक बैटरी से चलने वाली मशीन है, जिसका चार्जिंग समय तीन दशमलव पाँच घंटे है। इसे हम छह से आठ घंटे बिना रुके चला सकते हैं। एक बार चार्ज करने पर ये सोलह हजार स्क्वायर फीट गेहूं, चावल, बजरा, जोवर के खेत काट सकता है, जबकि इसी कार्य को पेट्रोल ब्रश कटर एक हजार रुपये पेट्रोल का खर्चा करता है।